गोरगपुर के लाल वैग्यानिक डॉक्टर अनंत नरायन भट ने कमाल कर दिया। कुरोना को मात देने के लिए इसी हफ़ते लॉंच होने वाली 2DG कुरोना की दवा, रक्षा अनुसंधान, विकास अनुसंधान, संगठन, डियाजियो द्वारा निर्मित, कुरोना की देशी और पूरी तरह कारगार दवा 2DG बनाने वाले वैग्यानिकों की टीम के डॉक्टर अनंत नरायन भट गोरगपुर के रहने वाले हैं। उनको इस बात का गर्व भी है, पूरी तरह अपने ही देश में निर्मित या दवा, शैशे में पाउडर के रूप में कोरोना संक्रमर से सत प्रतीशत निजात दिलाने में कारगार रही है। इसी हफ़ते या बाजार बे भी उपलब्ध होगी। करीब हफ़ते भर पहले ड्रग कंट्रोलर जनरल ओफ इंडिया से आपातकालिन इस्तमाल की मनजूरी मिलने के बाद हैदरबाद की डॉक्टर रे मरीजों पर भी कारगार है। साथ ही इसके इस्तमाल से तीन दिन के अंदर ऑक्सीजन सपोर्ट भी हट जाएगा। पूरी तरह देश में निर्मेत कोविड मेडिसीन 2DG को विक्सित करने वाली टीम के एहम सदस से जियाजियों के वरिस्ट वैग्यानिक डॉक्टर अनंत न रहने वाले हैं। बकॉल भट आज गोरगपुर सीम योगी के नाते पूरे विश्व में जाना जाता है। पूरा देश उनकी करमता और इमानदारी का कायल है। खुद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी उनकी कई बार तारीफ कर चुके हैं। डॉक्टर भट कहते हैं कि दे डबलू एच्चो नितियायोग वा अन प्लिटफॉर्म पर भी हुई है। दियाडियो के वैग्यानिक अनंत भट ने वैश्विक महामारी कुरोना के मरीजों को वह दवा उपलब्द करा दी हैं। जो कोविट के मरीजों के लिए संजीवनी के समान है। टू डीजी दवा क क्लिनिकल ट्रॉयल की सफलता को देखते हुए डीजी सीय ने आपात इस्तिमाल की मंजूरी भी दे दिया है। डॉक्टर भट का कहना है कि यह दवा आतनिर्भर भारत की संकल्पना पर आधारित है। अनके मुताबिक कोविट के पहले वेब में ही रियाजियो ने दवा बन पहले ही गई। इस दवा के बावत डॉक्टर भट का कहना है कि जिन मरीजों पर इसका प्रियोग किया गया उन्हें तीन दिन बाद ही अलग से ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखने की जरूरत नहीं पड़ी। 42 प्रतीशत मरीज 3 दिन में और 75-80 प्रतीशत तक मरीज 7-8 दिन में ही कुरोना संक्रमर से ठीक हो गये। 11-12 दिन में रिकरवरी की दर 7 प्रतीशत मरीजों में पाई गई है। गुरगपुर नियूज ने डियाजियो के वैग्याने डॉक्टर अनन नरायन भट से टेलेफोन पर बात करती हुए आमजन के सवालों को उनसे पूछा। मसलन 2DG दवा कैसे काम करती है? 2DG दवा की डोस क्या होगी? और कितने दिन दवा चलेगी? क्या या दवा कोविट की दूसरी के साथ तीसरी लहर में भी काम करेगी की नहीं? कोई साइड इफेक्ट तो नहीं है ना? दवा कितने में आएगा? यानि दवा की कीमत क्या होगी दवा देने पर इंप्रूव्मेंट कितने दिन में हो जाएगा सफलता का प्रतीशत क्या रहा है अंट में हमने गोरगपूर नियूज की तरफ से DRDO के वेग्यानिक दॉक्टर अनंत नरायन भट से पूछा कि आप गोरगपूर के निवासी होने के कारट कैसा महसूस कर रहे है इन सारे सवालों का गोरगपूर नियूज को टालीफोन पर जवाब देते हुए DRDO के वेग्यानिक डॉक्टर अनंत नरायन भट ने कहा सबसे पहले तो गोरगपूर नियूज परिवार के तरफ से आप DRDO को बढ़ाई कि उन्होंने इस करोना के जो पंडेमिक है इसमें एक आसा की किरून असाफित किया पूरे देस के लिए सब ये डीजी टू दुवा का अविसकार का कब से चला है और पिछले अपरेल के महीने में हमने इस दवा पे कारे आरंद किया था जब ये एक परिकल्पना के रूप में इसामा तो उस सब में अपरेल में हमने कुछ ऐसे एविडेंस थे साइंटिफिक लिटरेचर में कि ये इसके आधार पे हमें ये विश्वास था कि ये मालिकूल सम्ड़ पर तास्क कोविटू के अग्याद काम करेगा और इस परिकल्पना हमने मार्च के महीने में बनाई और अपरेल में इसको हम हमने काई लोगों को कई जगे पर तुद किया और उसी कडी के तहने ने के सामने इस परिकल्पना को प्रतूद करने का उतर मिला और उन्होंने सुनते ही तुरंट वो इस पे तयार हुए और उनोंने कहा कि यह हो सकता है कि एक बड़ी ब्रेक्टू हो और अगर इसमें एक प्रतिशत भी संभावना है इसकी सफलता की तो भी मैं इसको इस काम को करना चाहूंगा और तुम इस काम को करो तो हमने इसको सुरुवाथ किया सब dang age और कुछ जगहों पर हमें यह प्रस्ओों करना पड़ा इस्ते पहले कि तो उस समय अपरेल के महीने में भारत में कहीं भी एक एक एपरियूटी नहीं थी हम इस दबा को टेस्ट कर सके क्योंकि वो ऐसा समय था जब यह वायरस आया आया ही था भारत में कुछी लोग इंटेक्ट हुए थे तो थोड़ा सर समय लगा जो मुख्य प्रयोग शा लाएं है भारत की कुछ उनको इस वायरस कॉ आइस। करने में इस को इस समय एक जूर्स करना पड़ता है तो वो एक महीने का समय लगा भारत की कुछ मुख्य प्रयोग सालाओ न हमने हमने ऐसी दोनों प्रयोक्षालाओं को लिखा था CCNB हैदरबाद ने हमें उसके लिए आमंत्रिस किया कि आप आईए यहां पर और यहां आज कि अपने जर्फ को टेस्ट कर सकते हैं तो उस सब्सक्राइमें चुकी कम्प्रीट लागडाउन था उस समय तो हमारे जो चेर्मेन हैं उन्होंने हमें एक विशी विमान के हैदरबाद देजा कि मैं जाके इस दवा का परिक्षन कर सकूँ तो मैं हैदरबाद किया और वहाँ पर उस समय जो प्रयोक शाला की वहां पर जो वाइग्यानी थे वाइरा उन लोगों के साथ मिलके हमने इस दवा का परिक्षन किया और उसका परिजाम जो है वह एक अपना समय लगा वह प्रयोग करने में और उस प्रयोग के दवरान हमें एक अपने बाद परिजाम मिले और वह परिजाम बहुत सुखत से यह जो दवा थी यह बहुत अच्छी कारगर थी ऐसे मरीजों में इसके सब्सक्राइब करने कि अनमती में गाले तो उसके बाद मैं के क्लिनिकल ट्रायल आरंब हुआ और मैं से अक्टोबर तक क्लिनिकल ट्रायल का सी दो चरणों में पून हुआ और यह मईश से अप्रूबर पर चला और नवंबर में कुना हमें फेज़्टे क्लिनिकल ट्रायल की पर्मिशन गई और वो ट्रायल जो है वो मार्च अप्रेल के महीने में पूंड हुआ इसी खारी दाल्चत करके हम डीसी जी आई के पास गहें और डीसी जी आई ने हमें फेर फेज़्टे क्लिकल ट्रायल के सखल करिणामों के आधार पर हमें इमर्जेंसी यूज अप्रूबल की अनुमती तो यह लगदा पूरा मार्च अप्रेल से लेके और मई 2021 सख यह लगद अभी तक जिसकी दवाइय आई हैं भारत में जो फॉपुलर एंटिवाइरल हैं जो मार्केट में भिक रहे हैं दिनकी कमी भी हो रही है और लोग उस दवा के पीछे भाग रहे हैं वो सारी दवाएय हैं जो पहले से ही मारकेट में उपलब देता या तो वो clinical trial के बहुत advanced stage में थी या market में उपलब दे थी और उनको तुरंट clinical trial करके भारत में पूरी विश्व में और भारत में भी लाया जाता था लेकिन ये पहली ऐसी दवा है जो दवा के रूप में कहीं अप्रूव नहीं थी तो ये भारत की बहुत बड़ी उपलब्धी है कि हम लोगों ने इस दवा को ये इस chemical के रूप में जाना जाता था और clinical trial इसका हो चुका था लेकिन दूसरे कारणों के लिए हो चुका था ये वाइरस के लिए दवा अभी तक कहीं अप्रूव नहीं थी पूरे विश्व में और ये कैंसर के लिए भी ये दवा पूरे वेश्व में पहीं भी अप्रूव महीं है लिए इस मॉली कूल को मतलब इसको आप कहते हैं अंग्रेजी में इसको कहा जाता है बेंच टू बेड़ साइज मतलब आप वर्किंग गेंच पे अपनी प्योग साला से इस मॉली सूल क बेड़ साइज बतलब अस्कताल के बेड़ तक पहुंचा आए हैं और ये बड़ी उपलब्दी है मुझे लगता है कि भारत की ये ऐसी दवा है भारत में जो मार्केट में उपलब्द नहीं थी और इसका क्लिनिकल कायल करके हम मार्केट प्ले आए हैं इस दवा को और आप गैनते हैं कि भारती वेक्सीन बंभारत अपनी पौर्णों से खाटिये दवा हैं तो यह दोनों जो यह दोनों जो कुछिया ऑढ़री ऑई पलब्दीया है यह घारती बड़ी फानलागों को लगत वीरे है व्योवां इसमें एक काम करता रहं जो क्यरदिए ते टे जो जो इसको मतलब जो वाइरली इंशिक्टेश रज होती है जैसे जब वाइरस मनुश्य के सरीर में घुजता है तो कुछ कोशिकाओं को इंशिक्ट कर देता है और जब वो इंफेक्ट करता है तो ये वाइरस उन कोशिकाओं में अपनी ब्रिज्जी करती है और उसके बाद वहां से निकल के तमाम कोशिकाओं को इंफेक्ट करती है और वो तमाम कोशिकाओं से फिर अन्य तमाम कोशिकाओं को इंफेक्ट करती है और सबसे जादा इसकी जो अफिनिटी होती है इसको इसके लिए सबसे अच्छा जो प्रोइड कराती है वहां कि की कोशिकाइब हर अपनी कौपी बनाकि और उसको पुरी शरीर में सहल आए तो ये एक तरह से मान के चलिए कि ये बेफ़णों की कोशिकाओं को मुख्य रूप से प्रभावित करता है अब ये दवा कैसे काम करती है कि ऐसी सारी कोशिकाओं की जो ग्लुकोज डिमांड है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है बतलब उनको बहुत ज्यादा ग्लुकोज चाहिए होता है ताकि वाइरस बहुत तेजी से मल्टिपलाई कर सके तो ये चुके एक सूडो ग्लुकोज है तो ये क्या होता है कि ऐसी कोशिकाओं में ज्यादा इकत्रित हो जाता है जो वाइरस इंफेक्टेड है ये सामान में कोशिकाओं में ज्यादा नहीं जाता है सामान में कोशिकाओं में इसकी बहुत कम मात्रा जाती है तो इसलिए सामान निकोशिकाओं में लेकिन ये जो वायरिली। इंफेस्टेस्टल्स हैं उनमें बहुत जादा आके इकठथा हो जाता है। ये इसकी बहुत अच्छी थूबी है। तो जब यह वहां जाके इकट्था हो जाता है तो आप एक सामान व्यक्ति की भाषा में ऐसे समझ सकते हैं कि वहां जाके इकट्था होके यह metabolism को छोप कर देता है मतलब समझ लेजे कि एक दर्वाजे से रहे सारे व्यक्ति घुस रहे हैं और जब उसमें जाके आगे बढ़ी नहीं रहा है वो व्यक्ति वहीं रुक गया तो फिर दर्वाजे से और लोग नहीं घुस पाएंगे फिर तो वहीं पर जाके रुक जाता है और ग्लुकोज की requirement जो उस शरीर की वो उस कोशिका की वो पूरी नहीं होती है तो उस कोशिका में वाइरस multiply नहीं होता और जो वाइरस multiply नहीं होता है तो वो फिर वाइरस का production जो है वो multiplication उस कोशिका में रुक जाता है जिससे पूरी शरीर में हमारी जो वाइरस है उनकी बनना रुक जाता है उनसे और जो शरीर को छपी पहुंच रही है वाइरस के multiply होन इसकी 2Doze एक दिन में ली जाती है सुबह और शाम और शाम कोई इनर के 20 से 30 मिन पहले इसकी प्रिव ली जाती है तो यह जो फसी दिन 2 Doze में लारिक है और ये बहुत जरूरी है कि इसको भोजन करने से 20-30 मिनित पहले ही लिया जाए और उसके बाद ये जो जादतर मरीजों में बहुत अच्छे परेडाम पांच दिन तक मिले तो इसलिए हम पांच दिन रिक्मेंट कर रहे हैं और ये जो दवा आएगी भी ये 10-23 के पैक्ट में आएगी और पांच दिन की दवा होगी और अगर थीसी देश्टी को पांच दिन में आराम नहीं मिलता है कुछ लोगों की इस पिती थोड़ी ज़्यादा खराब होती है उनके लिए नहीं हो सकता है कि 7 दिन इलाज चलाना पड़े 10 दिन इलाज चलाना पड़े तो वो इस प्रिस्क्रिप्शन है वो 5-7 बेस का ही है सर इसमें जो तुमाम जिसे दूसरी रहर चल लाई है तीसरी का संका है तो सर यह तो सब में काम करेगा इसका मतलब करेगा यह दवा हमने मौटेट इस मतलब करें यह और इसको अन्य दवाओं के साथ वह दियाजा सकता है तो कोई सारग की तरह है जैसा हमारे में है जो इस संद्रता है के साथ नहीं करता तो इसलिए जो है यह किसी दबा के साथ दिया जा सकता है UPS के बात कर農ा है तो कई तो क्या उनके लिए कोई सुगर की मात्रा तो नहीं बढ़ा है कि हमने जो फेस्टी ट्राइल किया था फेस्टी ट्राइल में सारे पेशेंट्स ऐसे भरती हुए जिनकी कंट्रोल लुको इसकी आप जान रहे हैं कि यह बिमारी जाहतर ऐसे लोगों को दिक्कत जाना हो रही है जिनसे बिमारी इस्टी में अंकी शुगर बहुत नीचे उपर जाती है तो सारे तीफ हुए जिनको यह दवा दी गई है वो ठीट हुए लेकिन कुछ लोग जिनकी बहुत अंकॉंट्रोल थी और उनका शुगर 300, 300, 30 त गया। उन मरीजों को ठीक होने में थोड़ा ज्यादा समय लगा, यही दिक्कत होई, पाकी दवा देने में उनको कोई ऐसी परिशानी नहीं हुई, उनकी डॉक्टर्स उनको इंसुलीन दे के ऐसे मरीजों को इंसुलीन तथा जो डियाबटीज का मैनेजमेंट है, वो अगर संट्रो रखें, तो दवा देने के साथ कोई दिक्कत नहीं होती और डियाबटीज के पेशिंट वी दवा को ले सकते हैं, तर इसमें आप लोग लांच कब तक हो रही है, सब किस तारीक हो रही है, तेके अभी लांच का जो निर्धारन हुआ है, वो इस सफ्टाह में एक बड़ी ख सफ्टाह में आजाएगी और इस सफ्टाह में इसको लांच करने का विचार है, जो आने वाला सफ्टाह है, और उसके बाद फिर जो दूसरी खेप होगी, एक और छोटी खेप या कह सकते हैं, फोडी बड़ी खेप, पहली खेप से, वो मही के अन्तिन सफ्टाह में आएगी और उसके बाद जून माह से जो डाक्टर हेटी लाब के साथ हमारा वांता लाब चल रहा है, बैसनी चल रही है, उसके हिसाब से जून माह से पचास अजार से एक लाख सैशी जो है, वो बाजार में आना सुरू हो जाएंगे, और हमें आशा है कि हम सब जो इस बिमारी से प पहुचा पाएंगे, सर एक जो कमन सवाल है, सर जो भारती लोगों के अंदर आता है, कि आएगा कितने में? मतलब आप पूछना चाहिए है, प्राइस का? जी, तो अभी जो डिस्केशन चल रहा है, वो जो रवा मेटीरियल और सारी लागत के बाद, वो लगपक पांच सो रुपए एक सैशे का पड़ेगा, तो ये कंपनी के ऊपर निर्भर करता है कि कंपनी को चुकि कंपनी ने का चुकि DRDO जुड़ा हुआ है, तो इसले कोशिश ये रहेगी कि ये आम जन्मानस के अपने बजट में हो, और संभवत है 500-600 रुपए या 700 रुपए तर एक दोज की कीमत होगी. सर इसमें जो एक आता है कि सर रिकवरी के लिए सर पेसेंट को अगर दवा दी जा रही है, तो आपने कहा था कि एक हपते के अंदर जो है वो रिकवर कर जाएगा, जो डोज दिया जा रहा है, लेकिन उसके अंदर इंप्रूमेंट कब से चालू हो जाएगा? गल के देखिये, जो हमने डेटा, हमने प्रस्तुत किया, करिभ आदे ही मरीज ऐसे हैं, जो तीसरे दिन जिनकी और ขथन हो जाती है, और अघे मरीज हैं, उसके आने वाले दो-तीन दिन में और खत्म हो जाती है, जैसा कि आप जानते हैं, याह मरीज में ने हैं, जो तो जो मरीज, जो मरीज capable हैं उनकी जल्दी खतम हो जाती हैं उनकी तीन के पास दिन में खतम हो जाती है और कई मरीज ऐसे हैं जिनकी बिमारी ते लाखानी के चंथा थोड़ी गाम है तो उनमें थोड़ा 7 दिन से 9 दिन दिन लग रहे हैं जादार मरीज जिनें करेब 70-70 लेकिन कुछ मरीज ऐसे थे जो 11-12 दिन से भी हमारे क्रायल में रहे और वो 12 दिन के बाद जाके डिस्टार्ज हो जो जिनों ने ये दवा लिया तो इस तरीके से अगर हम देखें तो जो मरीज बहुत स्लो रिस्पॉंड कर रहे हैं जैसे 70-80 प्रतिशत मरीज मैंने बताया गया और वाकी और 15-25 प्रतिशत मरीज थे वो 10 दिन के अंदर और 25-25 प्रतिशत मरीज दस दिन के सब अंदर डिस्टार्ज हो गया कुछी मरीज थे जो 11-12 दिन तक है तो ये डिपेंड करता है मतलब ये मान के चलिए अलग-अपनी चंता के आधार पे जो सबसे कम दिन में प्रतिशत लोग ठीक होके गए और उनकी उन लोग की मतलब इसने पचासी प्रतिशत लोग जब वो सात्रे दिस्चार्ज हुए तो उनकी जो रिपोर्ट थी वो निगेटिव थी उनके जितने भी सिंटम थे वो सारे सिंटम समाथ हो चुके तब तक लगवग लगवग खतम थे उनको बहुत लगवग एसिं जब दिस्चार्ज हुए तो उनको बहुत माइल्ड सिंटम से ये डिपिंड करता है डॉप्टर की कॉल पर डिपिंड करता है डॉप्टर को लगता है कि अभी मरीज ठीक हो चुका है और थोड़ा सा जैसे अगर इसको खांती खोड़ी बची रह रही है या बाकि सब कुछ सब्सक्राइब करता है डॉप्टर को जब लगा कि है ये ये विट्पिया ठीक है इसको भर भीजा जा सकता है तो उसने उसको तीसरे चौते दिने डिस्चार्ज कर दिया और डॉक्टर ने और उस मरीज को बस हल्की हल्की खांसी ती या कुछ ऐसी चीज थी तो भी मुझे जब लगता है कि जैसे कई मरीज जो ट्रायल मे रहे पांच वे दिन तक और पांच वे साथे दिन उनको डिस्चार्ज किया गया उनकी खांसी भी पांच वे साथे दिन तक पो रूप से ठीक हो गई तो ये जादर मरीजों की सिंटम्स जो है वो दवा से क्योर हो गए जो है वो भात इच्छे मिल रहे हैं तो एक गोरकपुर यह होने क्या कारण जो है सब्सक्राइब कितना यह गोरुपुर के लिए तो लोगों के लिए प्राउड का कुशा है कि आप जिसे बैग्यानिक नेतित मैं इसको सफलता मिले इसके लिए तुब धन्यवाद सब्सक् है और ऐसे यह हमारे लिए एक आप कैसरे हैं कैसे लोगहों के अनुबह और ये तो यह मेरी इससे इसन बड़े गोई और को 10 कि मैं हमेशा अपनी मिट्टी से जुड़ा हुआ हूँ और मुझे इस बात का गौरभ है कि मैं गोरगपुर से जुड़ा हुआ हूँ और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि दिगत कुछ वर्सों में योगी जी के गोरगपुर से होने के नाते गोरगपुर मात्र भारत में ही नहीं विश्व पठल पर आज गोरगपुर जाना जाता है और योगी जी की जो हमारे मुख्यमंत्री है उनकी करमठता इमानदारी और पूरा देस इस करमठता और इमानदारी का कायल है कई आउसरों पर नरेंदर मोदी जी भी इसकी तारीफ कर चुके हैं तथा COVID का जो management उन्होंने किया है उत्तर प्रदेश में वो भी तारीफे काबिल रहा है और इस संत्रमण के बावजूद भी जिस प्रकार इतनी हमारी जनसंख्या जादा है उसके बावजूद भी जो संत्र प्रमण का नियंत्रण रहा है तथा अन्य प्रबंदन रहे हैं वो मानिय योगी जी ने बहुत अच्छे से किया है और इन नीतियों का डबलू एचो ने तथा अन्य कई प्लैटफॉर्म पे बहुत अच्छी तारीफ भी हुई है तो ये मेरे लिए एक स्वभागी की बात ह है कि मैं भी उसी जिले से आता हूं जहां से योगी जी आते हैं और योगी जी का नाम इस जिले से जुड़ा हुआ है तो यह मेरे लिए गौर्टपुर से जुड़ा होना एक बहुत-बड़े स्वभागी की बात है तो इसके लिए तो बढ़ाई कि आप पात रहे हैं आयओे हैं? वा गय वा है